कि हलो गुद्बॉणिग फ्रेंड्स वेलकम बेक टू मैं चैनल तो फ्रेंड्स आज मैं मिनी चान्दी जो लगाई थी मिनी चान्दी की जो कटिंग लगाई थी वह बहुत अच्छे से ग्रो हो गई है तो आज मैं उसे रिपॉर्ट कर रही हूं और बहुत सारे प्लांट को म इनकी मैं आज रिपॉर्टिंग करूंगी तो यह देखिए मैंने डिस्पोजल में और लगाया था यह बच गया थी मेरे प्लांट क्योंकि मैंने इसे इन दोनों प्लांट के नीचे रखा हुआ था तो यह प्लांट मेरे बच गया थे और देखिए इनकी ग्रोथ कितनी रूट्स बाहर तक दिख रही है यह देखिए तो मैं आप लोग को निकाल कर भी अभी दिखांगी और इसमें भी मेरे दो प्लांट बचे हैं इस तरह से तो हम किस तरह से कटिंग लगा इस बारे में तो मैंने आप लोग से बताया है कि मेरी मेरी गोल्ड की छोटी-छोटी कटिंग लेकर आप पे और सेंड में लगाईए बहुत अच्छे से ग्रोफ हो जाता है और जब इनकी पतियां नियों आने लगे तो इनमें आप क्योंकि रेट में लगाए हैं तो इनमें आप वर्मिक कंपोस्ट इस तरह से डाल दीजिए देखिए मैंने वर्मिक कंपोस्ट प्लांट लगा सकते हैं और इनसे बहुत सारे डे还有ल बने सकते हैं तो मेरे पास तो चारे बचेתח है चार पांच कटिंग तो मैं इनहीं को रिपार्ट करूंगी और इनहीं से फिर cutting ले लेकर क्योंकि अभी time है friends cutting लगाने के लिए पूरा अगस्त बचा है तो जब ये plant थोड़े बड़े हो जाएंगे तो इनसे cutting लेकर मैं और खुब सारे plant बना लूँगी तो चलिए मैं आप लोग को दिखाती हूँ तो ये देखिए friends ये मेरे mini चाननी के cutting मैंने लगाई थी और ये बहुत अच्छे से grow भी हो गई है तो चलिए मैं इसका update आप लोग को दिखाती हूँ देखिए friends इसकी roots पुरे उपर तक दिखाई दे रही है देखिए इस तरह से मतलब इनमें अच्छे से roots आ गई होगी तो मैं इसे निकाल कर दिखाती है ये देखिए मैंने प्योर सेंड में लगाया था और इनकी roots देखिए बहुत अच्छे से आ गई है और इसकी भी देखिए कितनी अच्छी roots है तो मैंने देखिए ये 3 इंच का pot लिया है और मैंने इसमें मिट्टी भर लिया है मैंने मिट्टी एक भाग मिट्टी एक भाग कंपोस्ट एक भाग रेद एक मुठी निमखली और एक चमच खंगिसाइड पाउडर मिला लिया है तो देखिए यहां पर थोड़ा सा से होल कर लीजिए गिली है मेरी मिट्टी और बस आपको कुछ नहीं कर रहे हैं इसको इस तरह से दबाव ने देते हुए बस बिल्कुल हलके हाते से इसे रख देना है इस तरह से और रखके इस तरह से आप बिल्कुल हलके हातों से प्रे यह देखिए मिट्टी आप वहां तक दबाईए कि इनकी रूट्स दिखाई ना दे और मेरे गंबले की मिट्टी गीली है तो मैं जादे इसमें वाटरिंग नहीं करूंगी बस थोड़ा सही डाल दूंगी तो इस तरह से हम अपने कटिंग को रिपोर्ट कर सकते हैं और अपन मेरा यही टॉपिक था कि मीनी चाननी मेरी गोल्ड को हम किस तरह से रिपोर्ट करें कटिंग से जो लगाए हुए पौधे हैं तो यदि आप लोग को मेरा यह वीडियो अच्छा लगे तो मेरी चैनल को लाइक सब्सक्राइब और ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को प स्टिफिकेशन आपको मिल सके तो फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में नेक्स टॉपिक के साथ बाई बाई